इस समाचार के प्रयोजक हैं गोर्ट्स जिम मुजफर पूर क्योंकि फिट रहने की कोई उम्र नहीं होती इस रोतिनिया कमपोस्ट ग्राउंड में खरें यहां के चारो तरफ के आवादी कमपोस्ट ग्राउंड के प्रदूसन के कारण काफी परिशान है लोग लोग का जीना मुहाल हो गया है इस्थिती है कि दस गाउं में अधिकतर लोग दम्मा रोग से कैंसर रोग से हिर्दे और शरीर में अन तरह के कई रोग से ग्रसित हो गये चारो तरफ इसकूल में जो बच्चे हैं वो लगातार बीमार हो रहे हैं और नगर निगम पूरे सहर का गंदगी लेकर इस रियाइसी इलाके में डाल कर लोगों को मरने पर विवस कर रही हैं इन्ही सवालों को लेकर आज हम सब किसान और यहां के अस्थानी लोग के साथ बैठे थे जब समिक्षा किया तो पता चला कि 1962 में नगर निगम दोरा जबरन यहां के किसानों से जमीन ले लिया गया था एक पैसा का भुगतान मुआबजा का नहीं हुआ आज तक और शुविधा देने के बजाए नगर निगम ददागिरी कर रही है हम लोग उन्हें निर्णे लिया है कि सबाल को लेकर हम तिरूत रेंज के कमिस्णर साहब से मिलेंगे उनको जमीनी सचाई बचाएंगे और इतना ही नहीं भारत सरकार से लेकर राजसरकार तक हम पहल करके इन समस्याओं को रखेंगे और जो ये जनता के लिए जो एक अभिसाब बना हुआ है ये कमपोस्ट गराउन निश्चित रूप से हटे इसके लिए हम लोग प्रियास करेंगे मुझजफरपूर जैकपॉट सलून वीमिन्स प्यूटी पार्लर पुरानी बाजार नियर विद्या विवाभवन मुझजफरपूर की सान और ब्राइडल मेकप में अलग पहचान बनाई नैश्रल मेकप स्पेसलिस्ट कोमल सहा के जैकपॉट सलून में पार्टी मेकप, SD मेकप, एरप्रस मेकप, इंगेजमेंट मेकप, सहित अन्य सभी प्रकार के मेकप की है वेवस्था इसके साथ ही नेलार, महंदी, टैटू, हेरस्पा, स्ट्रेटनिंग, रिबॉंडिंग और हाइलाइट्स की बहतरी सुविदा भी है उपलब सुब लगना हो या किसी पार्टी फंक्शन में हो जाना तो पहचिए जैकपट सलून और अपने सौंदर ही मिलाईए निखाद मैं कोमल सा मेकप आर्टिस्ट, मैं दलिल के USA कंपनी से ट्रेनिंग लेके आई हूँ मेरे सलून जैकपट सलून जो की पुरानी बजार में स्थित है हमारे यहाँ और फिसलिटी अबलेवल है हमारे यहाँ स्पेशलिस्ट में ब्राइडल मेकप है एर ब्रेस मेकप है और टाइप मेकप है नेल आर्ट है टैट्टू है मैंदी है फेशिल है और सर्विस झाल झाल